वैसे आप से प्रार्थना करें जिसे आप अपने इस वस्त्र को जो पहने हैं इसमें राधे राधे लिखा है यह आप इसे जन साधारान बात्रूम में धोएंगे कभी तो यह राधा नाम की धोवन जाएगी तो इसमें ठीक नहीं है तो आप कृपा करके इसको कभी आप इसे लिखे हुए वस्त्र मत पहनेगा क्योंकि कभी आपने अगर ऐसा किया कि धोया तो जाम लगशंका करते हैं वही राधा नाम का तो राधा नाम सिंगासन में भी विराजमान है हमारा हर्दय हमारा प्राण है तो नाम का धोवन बात्रूम में जाएगा ना इसले ब वस्त राधा नाम का है तो हम उपर ओड़े विए फिर उसे टांग दिया अगर कभी धोना पड़े ना तो हम तो कहेंगे यह सला की यमना जी में ब्रंदावन में धोए नहीं तो राधा नाम है अगर साधारन के पैर के नीचे भी पड़ा तो ठीक एक बार क्या हुआ राध पे किसी का पैर पड़ जाएंगा ठाकुर जी ने लिखा ठाकुर जी बनते थे रास में तो बुलाया उनका ठाकुर जी आपने ऐसा कैसे कर दिया और फिर वहां की पूरी दज उठाकर अपने अचले में और तुलसी जी के घेरे में डाले तो महापुरुष जन राधा नाम के महिमा जानते तो इसलिए हमें देखके लगा कि आप कृपा करके हाँ आए हो तो आप ये सीख ले लो कि आप साधे वस्तरधारण कीजिए अगर हम दुपट्टे में है तो चलेगा दुपट्टा ओढ़ लिया ना फिर उसे सम्मान से टांग दिया लेकिन हम उसे बाथरूम में नहीं दोएंगे क्योंकि नाम भी राजमान है हम जितना नाम का आधर करेंगे उतने ही नाम हम पर कृपा करेंगे मारे से एक और इसमें आजकल ठाकुर जी राधा कृष्ण की छवियों वाली टी-शर्ट सादी भी डालते हैं लोग उसको भी सेम विराजमान करेंगे कि जैसे हम छवि को भी तो सिंगासन में बिराजमान करते हैं हमालो राधा कृष्ण जी की छवि बनी है और हम उसे ऐसे धोएं तो नाम और रूप तो बातें कहीं हो गए आज कल क्या है लोग अपने सामान को बेचने के लिए ऐसे नाम प्रभू के रख देते हैं आप या कार्ड में नाम छपवा देते हैं या अब उनको ये पता नहीं है कि इसको कार्ड जो निमंतरन कार्ड में नाम बनाया प्रभू का रूप बनाया वो उसे डेस्टिविन मे फेकेगा फेका ज़ता है ना अब वही नाम हम जबते हैं वही रूप प्रभू का हमें लाब कैसे मिलेगा क्या अपराद नहीं बनता अब यह लोग नहीं जानते हैं तो आप करपा करके आयोत इसलिए आप से कर अभी हमने यहां से कोई को हमें एक टी-शिट दिखा रहा थ अगर वो चवी का हम उतना अदर अगर पीठ में है तो कैसे अगर हम वस्त्र में चाती में भी रखे हैं तो देखो सब चीत दिखाई थोड़ी जाती है यह हमारे गुरुजी है यह राधाना में यह हम अलग से अपने और छुप चुपा कैसे यह प्रदर्शन की थोड़ी तो हम अगर गुरुजनों की चवी पहने तो यह है अब हम इसे धोएंगे थोड़ी यह आजीवन हमारी चाती से लगे अब कपड़े पे तो मतलब उपहास समझो ना जैसे पोश्टर में छपा दिया नाली में फटा गुरुदेव का पोश्टर पढ़ा है उसी गुरुदे अब अगर आप सौच गए हैं तो फिर अब देखो अब जैसे मेहंदी लगवाई उसमें आपने राधा नाम या स्याम सुंदर बनवा लिए या इसे नहीं करना चाहिए जैसे आपके हाथ है अब आप प्राता कालिन अपनी नित्तिक्रिया करते तो फिर दोनों हाथ अब उ अब इसी का सुदार किया रहता है तो आप इस पर ध्यान में देजाएं